तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि आप Angel 1 में GTT Order कैसे Place कर सकते हो साल 2024 के अंदर में बिल्कुल नया प्रोसेस आपको इस वीडियो के अंदर में जानने को मिलेगा और साथ ही आपको वीडियो में ये भी जानने को मिलेगा कि जब आप angel 1 की उपर में GTT order को place करते हो तो यहाँ पर आपके कितने charges लगने वाले हैं लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि ये वीडियो कोई भी sponsor वीडियो या फिर कोई भी investment advisory वीडियो नहीं है share market में किसी भी तरिके के investment या फिर ट्रेडिंग से पहले आप अपनी research ज़रूर करें GTT order का tutorial देखने से पहले हम ये समस्ते हैं कि GTT order आकिर होता क्या है GTT order का मतलब good till triggered order है इस order की खास बात यह है कि या order पूरे एक साथ तक के लिए valid रहता है normally जो बाकी order होते हैं वो एक दिन के लिए होते हैं मान लेते हैं अगर आपको कोई stock 10% या फिर 20% डाउन पर खरीदना है तो इतना बड़ा downfall market में एक दिन में तो नहीं आता है तो इसके लिए आप GTT order को लगा सकते हो जो buy और sell दोनों set पर place हो जाता है और पूरे एक साल तक आपका GTT order active रहता है तो जो लोग भी job या फिर business करते हैं या फिर जो retail investor या फिर trader है तो उनके लिए ये order बहुत ही helpful होने वाला है बस ये order आपको सही से लगाना होता है या फिर सही तरीके से place करना होता है और इस order को आप Angel1 के उपर में बिल्कुल free में लगा सकते हो GTT order place करने के लिए आपको Angel1 का mobile app को open करना है इसका best offer link भी आपको description पर मिल जाएगा वहाँ से भी आप लोग अपना account बिल्कुल free में open करा सकते हो तो Angel1 का mobile application को आपको open करना है open करने के बाद यहाँ पर नीचे home पर आना है और इसको scroll down करना है scroll करने के बाद में नीचे यहाँ पर आपको GTT का option मिलेगा तो आपको इस पर click करना है जैसे आप उस पर click करोगे आपके सामने कुछ ऐसा page आ जाएगा इसको आप चाहो तो यहाँ से पढ़ सकते हो वैसे इन सारी चीज़ों को मैंने आपको वीडियो में पहली बता दिया है तो यहाँ पर आपको नीचे create GTT पे click करना होगा उसके बाद आप लोग search टैप पे आ जाओगे यहाँ पर आप जिस भी stock में GTT order को place करना चाहते हो वो share या फिर उस stock को यहाँ पर से आपको search करना होगा जैसे यहाँ पर मैं national aluminium लिखके search करता हूँ उसके बाद यहाँ पर आपको NSE या फिर BSE select करना होगा तो यहाँ पर मैं NSE पे click करता हूँ उसके बाद यहाँ पर stock का overview open होगा आपको यहाँ पर नीचे buy पर click करना है इसके बाद आप लोग GTT order के buy section पर आ जाओगे यहाँ पर सबसे पहले उपर आपको इसको delivery पर ही रहने देना है उसके नीचे यहाँ पर आपको number of share मिलेंगे तो जितने share आप GTT order लगा कर खरीदना चाते हैं उतने quantity आपको यहाँ पर लिखने होंगे जैसे example के लिए यहाँ पर मैं 50 लिख देता हूँ उसके नीचे यहाँ पर आपको triggered price और limit price मिलेंगे इन दोनों को आपको यहाँ पर सही तरीके से set करना होगा triggered price पर आपको वो price लिखना है जिस price पर आप share को खरीदना चाते हो और बगल में जो limit price है वहाँ पर आप लोग triggered price के नीचे का price लिख सकते हो अब मैं आपको यहाँ पर इन दोनों को set करके दिखाता हूँ यहाँ पर उपर आपको share का price दिख सकते हो और इसके share को मैं 10% down पर खरीदना चाता हूँ मतलब 89.75 रूपिस का यहाँ पर मेरा trigger price होगा और उसके बगल में यहाँ पर आपको limit price मिलेगा तो जितना भी आपको यहाँ पर trigger price होगा उससे थोड़ा नीचे आप यहाँ पर limit price लगा सकते हो तो यहाँ पर limit price में मैं 88 रूपिस लिख देता हूँ उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको create GTT order पर क्लिक करना होगा उसके बाद यहाँ पर आपसे confirmation लिया जाएगा तो यहाँ पर आपको नीचे confirm पर क्लिक करना है और आप यहाँ पर देख सकते हो GTT order यहाँ पर place हो चुका है इस order को चेक करने के लिए नीचे यहाँ पर आपको order पर क्लिक करना होगा उपर यहाँ पर आपको GTT का tab मिलेगा तो आपको इस पर क्लिक करना होगा और आप यहाँ से इस order को चेक कर सकते हो इस पर क्लिक करके आप इस order को modify या फिर cancel भी कर सकते हो और आपने जितने भी GTT order यहाँ पर create की होंगे तो वो सारे orders आप यहाँ से check कर सकते हो और आप यहाँ पर multiple order लगा सकते हो buy side और sell side दोनों पर buy करने का process तो हमने यहाँ पर देख लिया है और अब देखते हैं कि आप sell side पर GTT order को कैसे place कर सकते हो तो sell side पर आप इस order को तभी place कर सकते हो जब आपके पास कोई share delivery के उपर में होंगे जैसे यहाँ पर मेरे पास Vodafone idea के share पड़े हुए है तो यहाँ पर मैं इसको open करूँगा यहाँ पर नीचे sell पर क्लिक करूँगा उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको GTT order को enable करना होगा और यहाँ पर भी आपको same triggered price और limit price मिलेंगे तो जितने भी price पर आप share को sell करना चाते हो वो price आपको triggered में लिखना होगा और triggered price में आपने जितना भी amount लिखा होगा उससे थोड़ा बड़ा amount आपको limit price पर लिखना होगा buy side में हमने limit price को कम किया था लेकिन यहाँ पर हमें share को sell कर रहे हैं इसलिए आपको यहाँ पर limit price को थोड़ा बढ़ा कर लिखना होगा उपर यहाँ पर आपको quantity लिखना होगा और यहाँ पर नीचे confirm GTT पर क्लिक करके sell side पर आपका GTT order यहाँ पर place हो जाएगा अब यहाँ sell side पर जब भी आपका GTT order ट्रिगर होगा तो आपको यहाँ पर tip in receive होगा और tip in डाल कर ही आपका GTT order पे share sell होगा जैसा कि आपको पता होगा कि जब भी आपको share को delivery के उपर में खरीतते हो और जब भी आपको share को बेशते हो तो आपको depository के तरफ से tip in receive होता है तो सेम वैसा ही process आपको यहाँ पर GTT पे भी करना होगा और अगर आप बार बार tip in नहीं देना चाहते तो आपको यहाँ पर POA मतलब power of attorney angel 1 को देना होगा और उसके बाद जब भी आपका sell set पर GTT order trigger होगा तो वहाँ पर आपको tip in देना नहीं पड़ेगा automatic आपका share वहाँ पे sell हो जाएगा तो यह था पूरा process angel 1 के उपर में GTT order place करने का अगर आपको angel 1 या फिर कोई और trading application डाउनलोड करना है वो भी best offer of late link के साथ में तो इन सारे application के best offer link मैंने आपको दी दी हैं description box में जिरुदा को छोड़के आप इन सारे application के उपर में अपना dmat account बिल्कुल free में open करा सकते हैं और ये जो offers आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये limited time के लिए हैं तो जाब application को डाउनलोड करो और benefit का फायदा उठाओ और अब अगर आपको angel 1 के सारे charges के बारे में detail में जानना है तो आप लोग ये वाली वीडियो के इंदर में click कर सकते हो बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंदा आए तो लाइक कर देना ऐसे और वीडियो के लिए आप लोग चैनल सब्स्राइब कर सकते हैं मेरे को इंस्टा में follow भी कर सकते हैं लिंक आपको description पे मिल दाएगा